सारे भाई ना राम राम, मैं संदीप नोखवाल फिर से पहुंच चुका हूं बाढ़ पीड़ित क्षेत्र में। क्षेत्र की बात की जाए तो ये रतिया से इधर जो आप देख पा रहे हैं बोर्ड, गांव का नाम भी लिखा हुआ है सैकूपुर सोटर फतेहाबाद, यानी मैं भुन्ना साइड से आया हूँ। भुन्ना यहाँ से काफ़ी नज़दीक है और उधर की साइड रतिया के तो रोड बंद ही पड़े हैं। तो आप देख सकते हैं दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम के तैंतीस किलोवाट स्टेशन पर हूँ और लेकिन चारों तरफ स्टेशन के बाहर पानी भर चुका है। ये देखिए स्टेशन के बाहर पानी भर चुका है। हालांकि स्टेशन काफ़ी ऊंचा है, अभी तक नहीं डूबा, लेकिन ये पास का गाँव है डूब चुका है। देख सकते हैं भाई गांव के अंदर पानी चढ़ चुका है। देखिए लोगों ने जो खाने पीने का जो सामान है, जो जो गेहूं वगैरह है, छतों के ऊपर रख दिया है और ऊपर कागज़ भी लगा दिया गया है। देख सकते हैं खाटे मांझे वगैरह जो ऊपर रखे गए हैं और ऊपर ही अपना रहना खाना पीना लोग छतों पे कर रहे हैं। जो लोग कहीं जा सकते थे वो रेस्क्यू होकर जा चुके हैं, लेकिन जो है काफ़ी लोग आज भी जो है अपने घरों को छोड़ने को तैयार नहीं। ये देख सकते हैं घरों के अंदर पानी चला गया है। तो साथियों जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी अभी फ़िलहाल मौजूद नहीं है, वरना मैं आपको घरों के हालात भी दिखाता और देखते हैं कि हालात दिखाने का मौका मिलेगा तो ज़रूर दिखाऊंगा। उससे पहले देख सकते हैं यहाँ पर गांव वालों ने काफ़ी प्रबंध भी किया था। आप मिट्टी के बंदे देख सकते हैं, मिट्टी के बंदे भी लगाए थे, लेकिन फिर भी पानी नहीं रुका। और ये ऐसी त्रासदी दो हज़ार तेईस के अंदर हाई टेक सिस्टम में देखने को मिल रही है। और गांव वालों ने सुरक्षा के प्रबंध खुद से किए थे, लेकिन जो सुरक्षा नहीं हो पाई, फिर भी पानी घुस चुका है। और पानी की बात की जाए तो एक एक फुट तक पानी घुस चुका है। तो मैं जो है अंदर की साइड से, बिजली बोर्ड के अंदर की साइड से आपको दिखाता हूँ। बिजली बोर्ड वालों ने भी प्रबंध किया हुआ है, लेकिन बिजली बोर्ड काफ़ी ऊपर है तो यहाँ पर पानी नहीं घुसा है। तो उधर की साइड से मैं आपको दिखाऊँगा कि कितना पानी यहाँ पर घुसा हुआ है। तो आप देख सकते हैं इधर की साइड से कोई जो है रास्ता नहीं है जाने का। और आप दीवार पर खड़ा हूँ और आप चारों तरफ देख सकते हैं समुंदर बन चुके हैं, बाढ़ का पानी पहुंच चुका है और हालात कितने ख़राब हो चुके हैं तो आपको वीडियो में नज़र आ रहा है। ये एक छोटा सा गांव है जहां के घरों के अंदर पानी घुस चुका है और घरों का सामान ऊपर रख दिया गया। वो देखिए कैमरामैन से कहूँगा कि जूम करके दिखा दे इन चीज़ों को। और जो है घरों के अंदर जो पानी था वो चढ़ चुका है, जिसके कारण जो है लोग मेरे को दिखाई नहीं दे रहे हैं, शायद वो घरों को छोड़कर जा चुके हैं। यहाँ पर बिल्कुल आपको चैं चाँ चुपचाप मिलेगी, बिल्कुल साइलेंट मोड हो रखा है। देख सकते हैं लोगों के खेत तो डूबे हैं, खेतों के साथ साथ मकान भी डूब चुके हैं। जो खाने पीने का सामान उन्होंने ऊपर रख दिया है ताकि उनका सामान बचा रह सके, ताकि कोई जो है ऐसी वो एक मंदिर भी देख सकते हैं, छोटा सा मंदिर है या क्या है जो भी है वो देख सकते हैं पूरा का पूरा पानी के अंदर डूब चुका है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गांव के अंदर जो पानी घुसा है जो है काफ़ी जो है नीचे मकानों में घुस चुका है। देख सकते हैं जब अभी मैं खड़ा हूँ वो ऊंचा एरिया है दक्षिणी हरियाणा बिजली वितरण निगम का, यहाँ पर पानी नहीं घुसा है क्योंकि काफ़ी ऊंचा था और बोर्ड वालों के पास दीवार दूर थी तो पानी नहीं घुसा है। लेकिन जो है गांव वालों ने भी सुरक्षा के प्रबंध किए थे, मिट्टी डाली थी, बॉर्डर भी लगाया था। अब ये मिट्टी कट गई तो कट गई और पानी अंदर घुस गया। तो ये यहाँ के हालात है। काफ़ी लोगों को रेस्क्यू करके जो है फतेहाबाद में या रतिया के शहरों में शरण ली है, उनसे ही बातचीत करूँगा, उनकी जो भावना भी आपको दिखाऊंगा। तो बाढ़ पीड़ितों के लिए आप जो है जो आप देख सकते हैं कैसा छत्तर यहाँ पर बना हुआ है। तो इसके बारे में आप क्या कह सकते हैं? ये एक, एक जो है प्राकृतिक आपदा है जिसके बारे में ना तो सरकार कुछ कर सकती है, ना ही प्रशासन कुछ कर सकता है, ना ही मुख्यमंत्री कुछ कर सकते हैं। ये एक प्राकृतिक आपदा है, लेकिन जो सुरक्षा के इंतजाम होने चाहिए थे गाँव वासियों के लिए वो नहीं किए गए, क्योंकि गांव तक प्रशासन नहीं पहुंच पा रहा है, प्रशासन सिर्फ शहर को बचाने में लगा है। ये एक काफ़ी बात ऐसी है जो गंभीरता में ली जा सकती है। तो साथियों बने रहिएगा HBN 24 news के साथ, मैं ऐसे ही आपको जो है ग्राउंड रिपोर्ट जो है आपको देता रहूँगा। जय हिंद।